पूरात पूरा मुदाज्यते, पूराश्य पूरामादाय, पूरामेवावसेश्यते, ओम शांति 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 पंचदसे ग्रंत के ग्यारमा प्रक्रण है, बारा नंबर श्लोक का चल रहा है ब्रह्मानन्द है, ब्रह्मा का स्वरूप आनन्द है, विज्ञानम आनन्दम ब्रह्मा का आगया तो ब्रह्मा स्वरूप जो आनन्द है, भीमबरूप आनन्द है, उसको समझाने के लिए तेतरिय सुति का आधाल ले रहे हैं ग्रंतकार ठीक कौन सुति का तेतरिय उपनिशत की जो सुति है भ्रिगु पुत्र पितु सुत्वा बरुनात ब्रह्म लक्षणम अन्न प्राणा मरो बुद्धिस तेक्त्वानंदम बी जग्जिवा यह श्लोक हो गया था? हाँ, श्लोक हो गया था ना? ब्रह्मो लक्षणम सुत्वा ब्रह्मो का लक्षण है एक स्वरूप लक्षण होता है एक तटस्त लक्षण होता है सत्यम ज्यान मनंत ब्रह्मा यह स्वरूप लक्षण है यतोवा इमानिकर गोताने जानते यह सब तटश्त लक्षन है किसका निर्विशेष का गी सब इसेष का गी है यह यह ब्रह्मलक्षन में शुत्वा किससे सुना बलते हैं बरुनात पितु हु शुत्वा जो पिता है बरुन उसके मुखारविंद से यह सुना किसने सुना ख्रीखु हु पुत्रए भ्र्रीखु यहांपर, बनुनों का सम्बाद है उस सुनग, इटीकाम आएगा यतुभाई वार मुर्म हंने न जानते यह ब्रम्यक लबीड को सुनग और फिर घटाया तो कहां से घटाया, प्रारम कहां से किया प्रतम क्लास से किया पाड तो प्रतम क्लास से करोगे न तो प्रतम क्लास का पाड क्या है अन्ना, यह अन्ना मया कोष स्थूल शरीर किदने कोष होते हैं, तीने की चैर है पांच है, ठीक तो अन्न मया कोष, प्राण मया कोष, मनो मया कोष, विज्ञान मया कोष और आनन मया कोष तो चारों में पहले घटाया, घट नी पाया, दोस दिखे दिया चित्त इदी सुद्ध हो तो दोस दिखेगा और चित्त सुद्ध नहों तो दोस दिखता नहीं है सुनते हैं तो दोस देखना आच्छा है कि आच्छा नहीं है कभी आच्छा है कभी आच्छा नहीं भी है एक नहीं तो बैराग्य का हेतु जो दोस है ज्ञान का हेतु जो दोस दर्शन है वो देखेंगे तो ठीक है ज्ञान का प्रतिबंदग सरवत्र दोसी देखना है एक ज्यान का प्रति बंद्य होता है सुनते हो तो चारों में घटा या तो घटा नहीं तो पिर कहां पर घटा है पिर आनंद में घटा दिया आनंद में कोशे अज्यान अविद्या उसका जो अधिष्ठान प्रणम बिंबरुप आनंद प्रति बित आनंद का अधिष्ठान जो बिंबरुप आनंद है उसी को ब्रह्म समझा सुनते हैं यह यहां पर होता है जन्माद्यस से यता है जगत कारणत्व से उपलक्षित प्रणम जगत का कारण हो गया सविशेश, सविशेश में कारणात्व है, कारणात्व कहां पर है, सविशेश, कारणात्व से विशिष्ट हो गया सविशेश, कारणात्व से उपलक्षिता होता है निर्विशेश, इसको कहते है उपलक्षिता, क्या कहते हैं, उपलक्षिता, शुरुपे आनंदम भी जग जिमान टीगा में देखो भ्रुगु नाम कहा पुत्रह बारन मस्लोक की टीका है आवाजारिये भगवान आप लोग को ठीक भ्रुगु नाम कहा पुत्रह भ्रुगु हो नामो यस्य भ्रुगु नाम कहा पुत्रह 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 भ्रुगु नाम कहा पुत् यतोबायमाने भुताने जायंते येन जाताने जीवंते यत प्रयंते अविशम विशंते तत विजिग्यां सश्व तत ब्रह्माईती है ना उत्पत्ति का हैतु का बता दिया यतोबायमाने भुताने जानते येन जाताने जीवंते श्तिति का हैतु और जिसमें लीन हो जाते ह जिसके साथ तादात्मे को पात को ले, जैसे घट मिट्टी में एक हो जाता है, फूट जाता है तो घट कहां जाएगा, मिट्टी में, है की नहीं, तो लएका आधार भी होई हो गया, तो तत, तत कहना से यत पसे जिसको लिया, तत पसे उसको लो, जो उत्पति का है तू, उसको तुम जानो, विशेश रूप से जानो, बहुं która लगादिया मतलग क्या है, संसा यह बिपर्यार रहित होकर कि अपरोक्छा रूप से जानो अपरोक्शा ज्यान में भी संसा होता है, आप Kenny बर्चु का बता है न कल वेकिन सामने तो देख रहा है बर्चु आ गया न संक्चिव शरीर गरंथ में है कोई आप कहले तो बोल दिया कि बर्चु मर गया है बाद में आया तो गोले उसका प्रेत आया है तो सामने तो बर्चु देख रहा है राजा यह अपरोक्षा है कि नहीं अपरोक्षा है कि नहीं बुझ रहा हूं लेकिन यह मरा है कि जिन्दा है यह संसर होगे कि नहीं होगे और यह प्रेत है ब्रान्ति होगे यह प्रेत नहीं है मरा है कि जिन्दा है यह संसर होगे मतलब ये वर्चू बास्ते भी है कि उसका प्रेथ है, ये संसर हो गया, और यह प्रेथ है, ये ब्रांति हो गया, आगे संज में, तो अपरोक्षा ज्ञान होने पर भी संसर हो सकता है, ब्रांति भी होती है, इसलिए कहते हैं संसर भी ना हो और ब्रांति भी ना हो, ब्रांति के भिशेम, इसलिए कह दिया, भी जीग्यां सस्षो, तत ब्रह्मा, इत्य वम रूपम सुत्वा, इस पेकाश स्वरूप को सुन करके, लक्षण बाक्यों को सुन करके, फिर क्या क्या देखलो, पहले तो लक्षण बाक्यों को सुनना पड़ता है न, है न, दैसे आपने सुन कि भीवे किसको बलते हैं, नित्या नित्य वस्तु भीवे कह, तो क्या करना चीए, पिर सुनाने रहना चीए कि गटाना चीए, शुन लिया तो सुनाना चीए कि गटाना चीए पहले, क्या, कहीं कहीं सुन लिया न, आप सुनाओ लोगम पो, बैस, एह कहीं कहीं सिक्षा दे थे एब्स ने सुनल्यान अब लोगें। लोग है सोचते हैं इत्य क्या है अनित्य क्या है जीवन में आना चाहिए? की नहीं तो ऑनन daha दीको सेशल तल लक्षण असमहरे नुझते हैं लिखते हैं पांज, तो उसमें जो ब्रह्म का लक्षन कहा था, वो घटाया, घटनी पाया, स्थूल शरीर की भी उत्पत्य हो रही है, तो जिसकी उत्पत्य हो रहे हो कारण कैसे होगा, अन्नमय को जो कोश है शरीर, ये तो अनित्यन है, और देखते देते गयाब हो जाता है, पानी के बुलबुले की तरह है, ये कैसे होगा ब्रह्मा, ये ब्रह्मा नहीं हो जकता है, जो स्वया मास्रित है, वो दुसरे को क्या सत्ता देगा, आज सज में, इसलिए लक्षन नहीं गटाःगा, इसलिए अन्नमय में गटाःगा, फिर काम्परका, कि जो है, प्रानमय, मणमय, और विग्यानमय, सभी में लक्षन गटाःगाई, अगे कि नि, मौनमय भी विकारी है, पर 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 शुटि के आधार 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 पहले होता है कि मनन पहले होता है। शूति का स्रबन पहले अत्त आधरित जुक्ति का आधार बाद में। शूति आधरित जुक्ति का आश्रवे बाद में। तैसी प्राण में भी यही होगा। प्रान की भी उत्पत्ति होती है, एतस्मा जायते प्राण, मना सरबेंदरी आने चाहिए, इसमें प्रान भी का आगे है, रही कि नहीं, प्रान क्या ची जा है, बेदान्त में प्रान क्या है, प्रान क्या है, बुलो, नहीं पता है प्रान क्या है, नहीं पता है प्रान क्या है, प्रान का सुरूप क्या है अरे भी हिरन गरवग ने कह रहा हूं चेतन के बाद नहीं कह रहा हूं प्रान क्या है वेदानत्मा अनात्मा तो है अपांच क्रित पंच महाभुद के किस्य उत्पन्न होता है रजो अनसे होता है प्रान उत्पन्न होता है खोंगे ना ऐसा होता है और शात्वीक अनसे से तो बाद वेदान जोते है सात्वी गसन से तो भाई ये आपका अंत्यकन उत्पन्न होता है को अंत्यकन उत्पन्न होता है किसे हैं सत्वांच से सत्वांच से अंत्यकन उत्पन्न होता है ये किने अरोजांच से क्या उत्पन्न होता है प्रान उत्पन्न होता है करमेंद्र तो अलग अलग से होता है अलग अलग सत्वांस से रजवांस से करमेंद्र हो और सत्वांस से अलग अलग से ज्ञानेंद्र होता है यह जानते ना बलो यह पक्रिया है जो उत्पन्न हो रहा है वो ब्रह्मा नहीं हो सकता है प्राण मयो, कोशा ना ब्रह्मा, उत्पत्ति मत्वात, घट की उत्पत्ति होती है, प्राण की उत्पत्ति होती है, यह की निए, प्राण का सम्मंध हो गया, शरीर के साथ इसी का अब जन्म कहते हो, और यह निकल गया, तुर शरीर को छोड़ दिया, तो इसकी क्या हो गया, म आत्मा में करते हो, इसका नाम होता है धर्मा अध्यास, क्या है? और आपको जोदी बीवेक हो गया, तो अध्यास नहीं होगा, धर्मी अध्यास नहीं होगा, क्या हो जाने पर? बीवेक हो जाने पर, दो धर्मियों के सुरूप का बीवेक हो जाने पर, धर्मी अध्यास नहीं हुआ मैं अलग है प्राण है तो प्राण का धरमा प्राण का रहेगा आत्मा का होगा हिए विवेग हो अध्यास के निवर्ति होती है अध्यास के निवर्ति होने पर अध्यास जन्या कार्या के निवर्ति हो जाएगी धर्मिय अध्यास से धर्मा अध्यास होता है पकड़ मैं एक नहीं है काम कर्मा भी होता है अध्यास से अविद्या काम कर्मा बलते के नहीं इसलिए ब्रह्म नहीं है यह कोश ब्रह्म नहीं है ऐसा निश्च्य होना चाहिए इसलिए ब्रह्म नहीं है पिर क्या कहा आनंदम बेजग जिवान आनंद कोश नहीं है ठीक है ना कैसे जाना सोना ठीक से आनंदमय कोशे आनंदमय कोशे कारण ब्रह्म नहीं जो पंच अवयवत्वे ना पांच अवयव काहन कोश ब्रह्म पुच्छम प्रतिष्ठा देखो उसे प्रतिष्ठा को नहीं प्रतिष्ठा मतलब क्या है शबका आधार आनंदमय कोश भी जिसमें आश्रित है ब्रह्म है वो ही ब्रह्म है वो कोन है वो ही ब्रह्म है ऐसा सुना तात्पर क्या है सुनो जो आनंदमय कोश में आनंद प्रतिफलित होता है ठीक है ना जो जो मन थोड़ा सांत हो गई है एक है ने तो सांत मन में मन जब सात्यक होता है सत्यकुन जब बावल्य होता है अनुकुल विश्चे की प्राप्ति होने पर मन सांत होता है सुनते है ना तो उसमें भीम्बरूप आनंद का प्रतिफलन होता है क्या होता है जिसका प्रतिफलन हो रहा है जिसका आभास हो रहा है जैसे घटाकार बृत्ति में जिस चेतन्य का आभास हो रहा है वो है मुख्य ज्ञान प्रतिपोध, विदेत्तम, मतम कहते हैं। इस परकार से अलग अलग जो बैसिक आनंद हो रहा है। वो सांतमन में हो रहा है। इसका प्रतिपला होने पर यह सुक की प्राप्ति हो रही है। वो को ने भीमब रूप आनंद उब्रह्म है। बीमब भूतम आनंधम ग् trainees joke- वो को रहा है। प्रतीपला कये। क्या मिए। प्रतीपला की अपरेक्शास है नलग आनंद हो न बीमब अनदन है…। आत्मा साक्ची है कि साक्चे है क्या है आत्मा साक्ची है कि साक्चे है क्या है बोलो साक्ची है आत्मा क्या है साक्ची होगा तब साक्चे कौन होगा साक्चे जी दिना हो तो साक्ची कोगा उसको तो फिर शाक्षे की द्रिष्टी से उपेक्चा से उसको साक्षी बला जाता है आपको जिदी ज्यान हो गया कि साक्षे कोई साक्षी से अतिरिकता है ये नहीं तो किसका साक्षी होगा बलो जैसे परमात्में के दे चेत्रग्यम, चेत्रग्यम चापिमां बिदी सर्व चेत्र सिभारत आपको जिदी ज्यान हो जाए कि चेत्रगी सत्ता, चेत्रग्यम से अतरिकता है नहीं आई संज में तो परमात्म में चेत्रग्य संग्या भी नहीं रहेगी खेत्रग्यान तो धर्म भी नई रहे गाए उसको चेत्रग्यां भी नहीं कह सकते हैं छीए ब्रह्मा लक्षण के जोजण ना घ्टा दिया, ठीक है ब्भगवान भटाने के लिए जोग्यता होनी छी ना उसी में फस जाएगा किसमें, कोसे, प्रतीम आनंद में पोज जाते हैं लोग, अभी आयेगे ना, विद्यानंद बेगरा सब आयेगा, जिसमें पोड़ों के पंचो दसी, जब समझ में आयेगा, तो उसे में लोग पोज जाते हैं, बैस, कि भी शब्द, ना, शब्द को समझने से, जो आनंद मिलत आगे बढ़ना चाहिए बिंबरुप आनंदक पहुंचना चाहिए ब्रह्मत्य नग्यात वानित्यरत विंबरुप आनंद वही प्रह्म है वही मेरा शरूप है इसा उसने जान लिया संसय विपरिय रही थोपर की अपुरुप शरूप से जान लिया ठीक है यह बारा नंबर श्रूप का हुआ अब आगे बढ़ते हैं तेरा नंबर श्रूप के पर यह प्रश्थियों प्रश्थ ए कि मरू पारूरी वहरास प्रिगूत कहाकि उस ब्रह्म को जानो इस तद विजिक्ञास सुन तो इसको इसको ग्राराइ चैने के लिए ना कि सरूब लक्षान से लिए खुड़ा सकुष्त रहताओं। कि अ सरूब लक्षान डे बोलने रिह सuvoरूब लक्षान्स हुनकी, हाँ, सव्भू लक्षण यह कहा कि ना, ठीक, कहे रही है इनिए सट्याम ज्याना मां अनांतम प्रह्मा उसने को सवरूप लक्ष्ण मरा है कि या और यह तहसल क्षन का है क्या ताटसलक्षण से का कि दोनों एक है तोटत लक्षन, स्वरूप लक्षन ऐसकी होता है उसका जो स्वरूप जो धर्मा है है कि नहीं तो उससे जो लक्षित होता है उसको गते स्वरूप लक्षन क्या सच्चित आनन्द आज तोटत लक्षन भी उसी का होगा कोई भिन्नत होगा ने कि ने तटात लक्षण जिसमें घटा देंगे तो उसका सुरूप का जाएगा सुरूप का बेविचार तो होगा ही नहीं ठीक है चलो कि एक लोगो अधर्वी तो इसे ब्रह्म सुत्रें पड़ते हो कि तहाँ अधर्वा Прिंवाप्स ब्रह्मा जिग्यां से बोल दिये पिर आगे क्या Tapir जैनमादिय से ये तेका है ये तटस लक्षण हुआ ना ठीक है तो लक्षण जब घड जाएगा अनुभाप से तो ब्रह्मा का स्वरूपत अपने अब अभय वेक्त हो जाएगा कौन सा हो ये स्वरूप सच्चितानद ऐसे होते है ठीक है चलो हाँ हाँ चलो ठीक है तकस लक्षण से या शुरूप तकस जाएगा तो लक्षण बोद होई है बोद होई आएगा कथम आनंदे तद लक्षणम जोजितवा ए देको बहिए आनंद में ब्रह्म का लक्षण जो घटाया कैसे घटाया तद लक्षण पेना से ब्रह्म का लक्षण आनंद में घटाया कैसे घटना चाहिए न अनोभाप से देव घटा रहे हैं इसे पे बहिए तद जोजना प्रकार दर्शना परम लक्षण की जोजना हुई घटाया कैसा बहिए गटाना बोलते हैं जे सुत्र को गटाओ यहां पर इसुद्धी पास्टे में गटाओ इको जोने चीवी को बोलते हैं कि ने इस जुगार यतवा इमानी भुतानी को गटाओ आनन्द में तब तो आनन्द ब्रह्मा होगा है कि ने भहिए? चलो देखते हैं देखो प्रतिम ब्यत्व आनन्द से बिम्ब आनन्द को यहां पर समझना है क्या? प्रतिम आनन्द से हाँ जैसे मुख्य ज्ञान को समझना किस से अनित्य ज्ञान से गौण ज्ञान से नित्य ज्ञान को समझना पड़ता है प्रतिवित्व आनन्द से किसको समझाना चाहते हैं विम्वरुप आनन्द को समझाना चाहते हैं यह पक्रिया है आम पर वोगे ना? चलो इसले कहते हैं आनन्दा धी एवा खलो इमान भोता नी जानते आनन्देना जाताने जीवन्दी आनन्दाम प्रयंते अविशाम विशंते इती बाक्यम यह बाक्याया थितिरिये में आना? और्थ तहा पटते सब्द से नहीं पढ़ रहे हैं पर उसको शार सार जो अर्थ है उसको पाड़ कर रहा है क्योंकि आमको भाब को समझना है है कि नहीं? उपनिशत्त बाद में समझेंगे पले भाब को समझ लो ठीक है? आनंदा देव भूताने जायंते तेन जीवनम् तेशामलयस्चतत्रातो ब्रह्मानंदोनसंसयः आनंदा देव भूताने जायंते तेन जीवनम् थेशामलयस्टतत्रातोंदानändोनसंसयः देखो ऐसा है ना इतटा स्त लक्षन चल रहा है कार्यस से कार्ण का ज्ञान होता है पहले, किसका? कार्यस से कार्ण का ज्ञान होता है यह पक्रिया है यह पक्रिया सुगम होती है और शरूब लक्षण से घटाना लक्षण को लक्षण में घटाना लक्षण को यह पड़ा कठीन होता है निरिविशेश सत ब्रह्मा है तो क्या समझ में आपको बिना बिशेश से कोई दिख्ता तो नहीं है कोई बश्तु क्या बिना बिशेश से बिना कोई गण धर्मा से दिशको सत रूप से लक्षण करती है सत्यम ज्यानम अनांत ब्रह्मा हाना ओ सत कैसा है निरिविशेश सत बिना बस्तु से कोई सत का अनुभब तो होता नहीं है इन फेड़ा हो पक्रिया थोड़ा कठिन पड़ता है ,। कौनजी पप्रिया है..? श्वरूप लक्षाण को घटाना लक्षह में ये थोड़ा कठिन पक्रिया जाना य। शा ये बैदांत का रहस्य है आगया है? जिस ब्रह्म को ज्यान सब्द से का जाता है, बिज्ञानम का आगया, चीत का आगया है, है कि नहीं? ब्यभार में हम ज्यान से किसको समझते हैं? घट ज्यान, पट ज्यान, मट ज्यान, यह तो ब्रह्मा का लक्षन नहीं है, तो बुद्धी में बढ़ता है क्या? न इत्य ज्वध न बलातो हो चकता है। लेकिन ब्राह्मा ज्वध्यान सुरुप हो, इतो बुद्धिमेन ही परकड में आता है न। अगया? इस जब एक आनन्द बले से क्या समझते हैं वेभार में हमाँ? विशे स्य आनन्द हो रहा है? और विप्राइक है। और क्या है? में जल्दी बेढ़ती नहीं है। इसले कौन सी पक्रिया होती है। तटस लक्षण की पक्रिया होती है। आए पगड में आए? अस तो हिसे होता है तुझस के लोता टेखो आनन्द पर ना इकार सानध धी भी घोटों allen आनन्द से प्राणी कुश कर्द्पत्त ने जानाया सब ग्रेष्त रो जानते हैंि आनन्द से प्राणी कुश कर्द्पत्ती होती है और जो भी करते हो संसार में या आनन्द में आस्रित होकर ते करते हो और क्या है प्रोजनम बिना मंदों पी ना प्रबर्तते बोलते की नहीं बिना प्रोजन क्या है सब का बोलो आनन्द मिलेगा बस आनन्द के में आधारित होकर की सब कुछ करते हो एकिने लड़ू खाते है क्यों लड़ू प्रिया इज लड़ू खाते हैं लड़ू को देख करके क्या अनभव होता है आपको इदम मोदका मद अभिष्ट साधनाम मेरे लिए अभिष्ट है तो प्रिया बुद्धी होती कि नहीं होती है सारा संसार आनंद में असरीत है बस अगड़ मैं कि नहीं है अज सब छोड़ चाल करके सुसुक्ते में जाते हो ना तो क्या दुख मिलता है क्या सुख मिलता है आनंद मिलता है ना यह सब का लग कहां पर हो रहा है आनंद में हो रहा है और क्या है क्यों है कोई मरना चाहता है योदि आनन मुझे आनन मिलेगा यह समझ कर तो मरना चाहता है आत्मा ते करता है वह लोग का भी तो क्या है आनन्द ही है यह अभी पुरा करें देख लो तेना जीवन हम सभी बस्तु का जीवन मला आधार तो क्या है आनन्द ही है अरा है अत्य साम प्रतिम्वित आनन्द को लेकर बोल रहे है बीमबरूप आनन्द को लेकर बोल रहे है बीमबरूप आनन्द को लेकर नहीं अब प्रतिम्वित आनन्द है तो उसका बीमबरूप आनन्द जोरूर होगा यह कहना चाहते है आया पकड़ में कि नहीं इसलिए ब्रह्मा आनन्द ब्रह्म आनन्द एकी पदने अलग लगाए ठीके आनन्द कोन ब्रह्मा आनन्द याँपर ब्रह्मा है यह की नहीं इसमें न संसय हो इसके वेशमें किजी पेगार का संसय नहीं ब्रह्मा है तो आनन्द में लक्षन गट रहा है यहले आनन्द हो इसके प्रतिमिता आनन्द को बिम्ब से अभिन्द मान कर गए यह दरा समझ के रख लो क्या प्रतिमिता आनन्द को बिम्ब से अभिन्द मान करके बोल रहें कि आनन्द ब्रह्मा है आयागी नहीं यहाँ आईसा है टीका हमें थोड़ी से है ग्राम्या धर्म निमित्यका आनन्द एवभूतानी ग्राम्या धर्म यह है ग्रेष्ट का धर्म पतिपद्री का सम्मंद उसके निमित्यके आनन्द होता है आनन्द एवभूतानी प्राणी नो जायनते उतपद्यनते यह बोल रहें बैया अर तेना विशव भूगादे निमित्यके ना आनन्देना जातानी जीवनम् यह सारा गाजू आपका जीवन होता है ने किस में आधर हीते है आनन्द बालक से लेकर के बिरिद्धत देखतो सब की प्रभूर्ती का आधर क्या है आनन्द तो है आनन्द तो है और क्या है नहीं ऐसा होता है तेसाम प्राणिनाम लायाश्च और सभी प्राणियों का लायाश्च सुसुप्त में हो रहा है लेकिन नित्य प्रलग बोलते हैं ने इसको क्या बोलते हैं नित्य प्रलग कहां पर हो रहा है ने सुसुप्ति में तो है लेकिन आनन्द है आनन्द है ना तो आपर मन जो है लिन हो जाता है अविद्या में है कि ने तो अविद्या में भी सत्य गुण है क्या प्रधान जो अविद्या है उसमें भी क्या होता है आनाद का प्रतिपलन होता है है कि ने इजले बलते हैं तत्रमलत तस्मिन सुशुप्ति काली के सशरुप भूते आनंदे वा भवती सशरुप आनंदे वाँ पर भी तो हाला की अविद्या भृत्य है सुशुप्ति में भी मनो भृत्य तो रहे होते हैं लेकिन कौन से भृत्य होते हैं आभिद्याबृत्ति अभिद्याबृत्ति में छे प्रतिम्यती आनन्द है उसका मूल कौन है शरुप आनन्ध है क्या है शुरुप आनन्द है ठीक है भे सुसुख्त आनन्द आति रिक्ड़ कस्मा पर अनुभा शय清 tunnels कि देखो अष्आ को सुशुक्ते में बिशा का अनुभफ होता है क्या कि जाघरत काल में तो बिशा का आनन्द हो रही थे आनन्द की अनुभुती ही हो रही है बिशा की भी में हो रही है । और थोड़ी से चाय पती डालनी चाहिए थी बुलते ही नहीं जो अपने शुप्ति में जो है विशा का नहीं हो आनंद का अनुबब हो रहा है एक नहीं और किस का अनुबब होता है अब इंद्या का भी होता है अहाम शुकम और स्वाप्षम ना किंचित और वेदिशम तो किसका नो भग रहा है जानते हैं अज्ञान का भी हो रहा है किसका हो रहा है इसले अज्ञानकारा बृत्ति भी होती है कौनसे बृत्ति वहाँ पर बृत्ति का भी सकन हो गया अज्ञान, अज्ञानकार वृत्ति भी होती है, मन के नहीं, किसके वृत्ति, अज्ञान को अविद्या को एक ही बात है, ठीक है, वृत्ति यदे नहीं मानेंगे न उस तेम, तो स्वितिकाल में वृत्ति यदे नहीं मानोंगे, तो संस्कार नहीं होगा, क्या नहीं होगा, सं तो उन्ने के बाज श्मरन हो रहा है, मैंने कुछ नहीं जाना कुछ नहीं जाना कभी आपने जाना दूस्क्री वृत्ति है। कोई बिशार करें से विशत्य 그런 वह आनन दि भर्म है। इस सब के अनुभव से सिद्ध है क्या करें हैं यहां पर सरवा अनुभव करने से वहां पर तो भाई मौनुभृत्ति नहीं है तो कौन सा अनुभव हो गया वहां पर साक्षी अनुभव है कैसा अनुभव करने से साक्षी रूपी जो अनुभव साक्षी है ज्ञान ज्रूप तो अनुभब ना है, तो सब के पास साक्षी है क्या है, है, वो कहा जाएगा, वो ना हो तो फिर उसका भान ही नहीं होगा, सुष्प्ति का, उढ़ने के बाद फिर कुछ भी भान नहीं हो, कुछ भी स्मनन नहीं होगा, साक्षी जिदे नहीं मानेंगे तो उसका प्रकास नही प्रश्परण हो पाएगा? नहीं हो पाएगा, पक्डमाया, ऐसे जलो, तो सारव अनुभाव सिद्ध है, अनुभाव से मला साक्षी से सिद्ध हो, नात्र संसया करतव्य, देखो, सब के साक्षी के साक्षी रुपी अनुभाव सिद्ध होता है, उसमें कोई संसया होता है क्य कि वंचि में संसाय collar नहीं होता है शुग मुझे हुआ के नहीं हुआ हुआ संसाइ में नहीं होता है जैना उसमें किसी परकार संसाइ कि इती भावा यह घृंतकार का अईपरा है आगे थोड़ा पड़ते हैं भी, इबं तेतरियक सुति पर्यालोचन या, ये कौन से सुति थी? तेतरियक सुति थी, उसका पर्यालोचन से, विचार से, ब्रह्मना आनन्द रुपताम प्रदर्श्य, इले आनन्द रुप को ने, ब्रह्म है, आनन्द सरुप ब्रह्म है, उसक को दिखला दिया, और कहते हैं छृन देगा सूतिए को ले होगा nuevos आप जले सअरल पड़े हैं यह बोलते हैं खानद अज़ए शूति परज्थाल हो चनल यह आप एंग aur उपनीशात पहले पड़ोगे पंचस औससे पहले पड़ोगे पढ़ा ऑना है किया पोलीशात पढ़ा पर आतों संघ माईगा है ने तो कुछ सम्जमे नहीं आएगा इसका मतला जहराई है यह गरंत मैं चांधग्य सुति परजाल भाड़ा था जा म Went दिधर-स हो आछा जैसा बोल रहे हैं इसा मान लो सबसे सराल उपाई है क्या है जांदे हो कि मैं इसा लिखा है तो ज्यादा बोधिन अलागा अहां लिखा है गुरुजी बोल रहे हैं और क्या है मानना को ये सवरल ऊप ए कस बहुंत करना इसे या। जमराजी कहते हैं, परमात्मा है पहले मानो, मान कर आगे बढ़ोगे तो परमात्मा का अनुभाब ही हो जाएगा तुम्रो गट पकड़ माई, लेकिन लोग आज किया सेक्चना हैं पहले हम नहीं जाने के तो मानेंगे कैसे? आप कुछी भोलोगो तो मान लेंगे? मा बोल जया थे कैसे माल ले आपने, मा बोल जया कि तुम्हारे पिताजी है, डेड़ी है तो कैसे माल ले आपने, अपना जाना थे क्या? क्या जी? मानना बना सद्धा है जब किया था तो इसमरा वहां को हुआ? उनका कुछ अलक अही प्रय होगा ऐसे नहीं थोड़े से होता है अरे विदान में यहिए होते है बैदाद में भी ऐसे होता है पहले मानना ही पड़ता है क्या पहले क्या है बैदाद में भी एही पक्रिया कोई दूसरी पक्रिया नहीं है बैदाद में ही बैदाद में भी पहले क्या है मानना पड़ता है पहले मानना ही पड़ता है, यतोबाई अभी सुन्द रहो आप पहले जनौ को कई से बताओ पहले पहले मानना ही परता है आगे चलो चांदग्य सुति परजालोचन यापी ताम दिदर्शाईशु चांदग्य सुति का योदी परजालोचन करेंगे इसके द्वरा भी यही है ताम दिदर्शाईशु ताम करने से आनंद रुपताम ब्रह्म का स्वरुप आनंद रुपता है इसको दिखाने के इच्छा करने वाले, ठीक है ना, दिदर सहीशु कौन, क्रंतकार, बोलते हैं कि संबाद तमको बता रहा है, नहीं तो नीन आजेगी न, इले संबाद भी कहानी बताने चाहिए, सनत कुमार नारद संबाद रूपे, यह देखो भई, सनत कुमार भगवान है उनके पास कौन चलेगे, नाराजी चलेगे, सारे अहिमान को छोड़ करके, मैं इतना पड़ा हूँ, इसको भी भूल करके, सब्तमा अध्या यह, सातमा जो अध्या है, उसमें एक क्रंत है, देखो, स्थितस्य, भूम रूप ब्रह्मा प्रतिपाद्यकस्य, ब्रह्मा का सु भूमा प्रतिपाद्यकस्य आध्या जो बाध है, उसको देखला हूँ, देखो, नान्यतपश्यति, नान्यतच्चणोंति, ना अन्यतविजानाति स्व भूमा, यह कह रहे हैं पर, है ना, इत्र नान्यतपश्यति, जहाँ पर एक दूसरे को नहीं देखता है, मैं दरिख दरिश्य दर्शन. व्यागे ना? ये तरी बूडिका अभाव कहादिया. नांट क्रोणती, ना सुन्य माला, है कि ने? ना सुन्य का विश्य, जा विश्य नहीं तो उसका ज्ञान भे निया होगए, श्रबण भेनी होगए, है कि ने? उसका अभाव कहादिया. नांट विजानाती, ज्याता, ज्यान, गेय, और पहले क्या कर दिया, द्रस्टा, द्रीक, द्रस्चन, द्रिश्य, द्रिक, द्रिश्य, द्रस्चन, ये तीनों का अभाप, त्रीपुटी का अभाप, जहां पर त्रीपुटी है ये नहीं, परिचेद है ये नहीं, सभूमा, ओ है भू है और तहमनले तातीन Nowak dobrze एक से अर्थ एक साव इसको कहते हैं सौना करें आप लिए उसको कहते हैं क्या सा अ करें दरी माघ्किश्च न रव्त है अर्थ इससी है कि अन्य इन है सकी कर菜 रहें है कि प्यांग शॉलिट निया सबसुर्पर निया। त्रिपुटी द्वेत भर्जनाद ज्यात्रे ज्ञानागे यरूपा त्रिपुटी प्रलाएहिनो भूत पत्ते हे पूरा भूता मतलब क्या है भूता मतलब क्या है पजार्त भवन्ति थी भूता भूता मतलब जिसकी उत्तत्ति होती है इसका नाम क्या यहां पर भूता भवन्ति थी भूतानी पहले जगत की उत्तत्ति से पहले कुछ नहीं था ना कोई द्रीक है ना कोई द्रिश्य है ना कोई द्रिश्य है ना कोई देश्य माल लेजिए आप जिस्से में आपके अंदर कोई बृत्ति नहीं है विचार करके देख लो जिस्से में आपके अंदर कोई बृत्ति नहीं है किया थिक है टिएक अब द्रीक है अर्व पूसर है मोग बोलो अब द्रीक है क्या अरह बही ज cholern to facet क्या होता जानने वाला है कि अधिरीग क आतर से जानने अधिकने वाला आप बिली किसा घ्रीग है उसे में। जानते हो, अपने से किसी अतिरिक्त को जानते हो क्या, आरे भी कौन द्रिश्य रहा हो से में, कोई द्रिश्य नहीं रहा, कोई द्रिश्य नहीं तो क्या द्रिख होगा, द्रिश्य जिदे नहीं है तो द्रिश्य का ग्यान होगा, घट जदे नहीं हो तो घट का ग्यान होगा, है कि नहीं तो द्रिश्य नहीं है आप द्रिखी भी नहीं हो आप द्रिख द्रिश्य नहीं है तो दर्शन भी कहां से होगा इधना आया पकड़ में लेकिन एक बृत्ति संकल्पित हो गई एक बृत्ति वहसित हो गई स्पुरित हो गई आपके मन में आप क्या होगे आप द्र थीत पर में डिखाए दिया तो आप क्या हो गया उसका ज्यान दर्शन हो गया कि नियों लेक्ट गणा उसकी उत्पत्य से पहले आप कैसे थे डिख थे कि जिए द्रिश्य थे कि क्या थे कुछी का नाम होता है सत सदेव सम्या इदा मगरे आसेदे पहले बोल दिया सश्ट अध्या में पहले बोल दिया सश्ट अध्या का जो अधिकारी है ना मुख्य अधिकारी वही है मुख्य अधिकारी सब्तम अध्या का सब्सक्राइब का सब्सक्राइब का जो अधिकारी है, वही अधिकारी है, सब्सक्राइब का अधिकारी, मुख्या अधिकारी कितने होते हैं, एक होते हैं, दो होते हैं, मुख्या अधिकारी एक ही होता है, उने के नहीं होते हैं, एक ही होता है, ठीक है, यह कहे रहां देखो, वही भुमा है त्रिपुटी द्वेत वरजनान उसमें त्रिपुटी कि त्रिपुटी रूपी द्वेत त्रिपुटी यहां पर लिखेंगे त्रया नाम पूटा नाम समाहारह यह त्रिपुटी तीनो पूट पूट मतलब आकार ज्यात्री ज्यान गेयर द्रीक द्रिश्य दर भूदा रसन होगे नभी इसको बोलते हैं पूट आकार आकार क्या बोलते हैं यह तिनों का आभाव जहां पर द्वेत वर्जना बोभूमा वही है ब्रह्म का लक्षन ब्रह्म का स्वरूप आए सज्में आगे लेके देखो ज्यांत्र ज्याना गयारूपा त्रिपुटी प्रला ही ना अब प्रला में भी कोई त्रिपुटी नहीं रहा है ज्यांत्र ज्यान गयारूपा कोई नहीं रहा है तो जहां पर त्रिपुटी का अभाव होता है जहाँ पर कोई विशेश, जहाँ पर कोई भेद, जहाँ पर कोई परिशेद नहीं है उची को कहते हैं भूमा, कोई भूमा है ब्रह्मा का सरूप यह सरूप लक्षण हो गया, क्या? यह भूमा, यह ब्रह्मा का क्या लक्षण हुआ? तटल लक्षणे सवरूप लक्षण और यतुभाई माने बोताने जानते ओ क्या है तटल लक्षण यो दो हो गये ठीक है पहले तटस्त है कि फ़ले सवरूप तटस्त हो तो आच्छा होता है आच्छी पक्रिया होती है इसका विचर गल करेंगे ओम पूरा मदाः पूरा मेच पूरा पूरा मुदाच के पूरा च्खाम पूरा मादा पूरा मेबाब अशिस्षते ओम शांते शांते शांते